साथियों, अम्रित काल का भारत एक फाइटर पाइलेट के तरह आगे बढ़ रहा है एक ऐसा देश जिसे उचाई या छुने से डर नहीं लगता जो सबसे उची उडान भरना के लिए उत्साहित है आज का भारत तेज सोचता है, दूर की सोचता है और तुरंद फैसले लेता है ठीक वैसे ही जैसे आकास से उडान भरने वाला एक फाइटर पाइलेट करता है और सबसे महत्वण बात भारत की रब्तार चाहे जितनी तेज हो चाहे वो कितनी भी उचाई पर क्यों न हो, वो हमेशा अपनी जडों से जुडा रहता है उसे हमेशा ग्राउंड सिचुएशन की जानकारी रहती है यही तो हमारे पाइलेट भी करते हैं एरो इंडिया की गगन बेजी गरजना में भी भारत के रिफार्म, परफार्म और ट्रांस्पोर्ट की गुंज है आज भारत में जैसी निरनायक सरकार है, जैसी स्थाई नितियां है, नितियों में जैसी साफ नियत है, वो अभुत्पुर्व है हर सक्ट इंवेस्टर को भारत में बने इस सपोर्टिव माहोल का खूब लाप उठाना चाहिए आप भी देख रहे हैं कि Ease of Doing Business के जिशा में भारत में किये रिफॉर्म की चरदा आज पूरी दुनिया में हो रही है हमने Global Investment और Indian Innovation के अनुकुल माहोल बनाने के लिए हमने कई कदम उठाये है भारत के Defense सेक्टर में Foreign Direct Investments को मंजूरी देने के नियमों को आसान बनाया गया है अब कई सेक्टर में FDI को Automatic Root से मंजूरी मिली है हमने उद्योगों को License देने की उप्रक्रिया को सरल बनाया है उसकी validity बढ़ाई है ताकि उन्हें एक ही process को बार बार नर्द होना न पड़े अभी 10-12 दिन पहले भारत का जो budget आया है उसमें manufacturing कंपनियों को मिलने वाले tax benefit को भी बढ़ाया गया है इसका फायदा defense sector से जुड़ी कंपनियों को भी होने वाला है साथियों जहाँ demand भी हो capability भी हो और experience भी हो natural principle कहता है कि वहाँ industry दीनों दीन और आगे बढ़ेगी मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि भारत में defense sector को मजबूती देने का सिल्सला आगे और भी तेजगती से बढ़ेगा हमें साथ मिलकर इस दिशा में आगे बढ़ना है मुझे भी स्वास है आने वाले समय में हम एरो इंडिया के और भी भव्य और सांदार आयोजन के गवा बनेंगे